नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Fashion में। दोस्तों इस वीडियो में हम लगाएंगे फलाई की सिलाई, जो कि नए लोगों के लिए है, बिल्कुल जिनको फलाई की सिलाई नहीं लगाना आती है, जो कि बिल्कुल नए हैं। क्योंकि पिछले पार्ट में हमने इसकी पूरी जुड़ाई करी थी, वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, देख लीजिएगा। लेकिन इस वीडियो में हम फलाई की सिलाई आपको ऐसे बताएंगे कि आप बिल्कुल नए हैं और पहली बार लगा रहे हैं तब भी आपको बिल्कुल फर्स्ट क्लास फलाई की सिलाई लगेगी। बस जैसे मैं बताता जाऊँ वैसे आपको करना है। तो देखिए इसको आपको ऐसे करके चाहें तो ऐसे ही इसको प्रेस से तोड़ भी सकते हैं, और अगर ना भी तोड़ें, मान लीजिए लाइट नहीं है तो आप बैठेंगे थोड़ी ना उतनी देर। तो ये देखिए कगर तो आपकी पहले से ही बनी हुई है, क्योंकि ये लपकी सिलाई लगी है इसकी कगर से। और लपकी सिलाई आपकी ऐसे नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आपकी सिलाई की कगर जो ऊपर चमक रही है। आप आधा सूत अंदर बढ़ा के इसको रखें इस तरीके से, इसको ऐसे करके रखना है बैठाल के अच्छे से, जैसे ये है। इसकी जुड़ाई वगैरह कैसे करी है वो वीडियो ऊपर आई बटन में इस वीडियो के बाद देख लेना, पूरी समझ में आ जाएगा। अगर आप डायरेक्ट ऐसे लगाएंगे तो आपसे सिलाई नहीं लगेगी, क्योंकि नए हैं आप बिल्कुल ही। सुई में धागा डाल लेना इस तरीके से, और उसके बाद यहाँ पर आपको पकड़ना है अच्छे से बैठाल के, और यहाँ से अब ये चीज़ देखिए हमारी बिल्कुल अंदर को है ये लप, ताकि आपकी बाहर बिल्कुल चमकना नहीं चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपको अच्छे से इसको बैठाना है यहाँ पर, और इसको हटाना है और ऐसे करके, ताकि ये अच्छे से आपकी बैठी रहे बिल्कुल गुलाई में, जैसा कि ये फलाई गई हुई है वैसे ही आपको कच्चा भी डाल लेना है। तो ये इस तरीके से आपको कच्चा डाल लेना है। देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ पड़ा हुआ है, अगर इसमें नम वगैरह आएगी तो ये ठीक नहीं रहेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको एक इंच एक सूत का सीधा आपको ये काट लेना है इस तरीके से। पट्टी एक इंच एक सूत की है, और इधर साइड में भी एक इंच एक सूत की सीधा निशान लगा लेना है। लंबाई का ये निशान लगा हुआ है, यहाँ से हम फलाई सिलाई लगाएंगे। अब इसको सबसे पहले आपको गुलाई देना होगी, क्योंकि गुलाई आप शुरुआत में लगा रहे हैं तो आपको गुलाई समझ में नहीं आई कि कैसे देना है। देखिए जो जीन्स की पैंटें होती हैं उनमें गुलाई बिल्कुल ही ऐसे करके दी जाती है, ऐसे करके गोल में ऐसा करके। लेकिन हमारी जो सिविल वाली पैंटें होती हैं उनमें गुलाई ऐसे करके नहीं होती है, उनमें गुलाई ऐसे करके होती है हल्की सी। अब हम इसको ऐसे करके घुमाएंगे हल्का सा।
उसके बाद लगेगी आपकी ये टाँकी इस तरीके से, बिल्कुल क्रॉस में ऐसे करके टाँकी लगती है। तो टाँकी आप यहाँ से देखिए आधा इंच की ऊपर गई है और फिर हमने कट दिया है और इधर साइड में भी, तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। देखिए ये सिला हुआ यहाँ तक है, ये लोक है, तो हमें यहाँ तक ही फलाई की सिलाई लगाना है और आपको पैटर्न ऐसे करके इसको रखना है ऐसे। ओके, सबसे पहले तो हम इसको सेट करेंगे, इसको काटेंगे थोड़ा सा और इसको ऐसे करके रख देना है। अब हम लगाते हैं पैटर्न। ये जो निशान है यहाँ तक ही हमको ऐसे रखना है और सिंपल सा बस इसको लगाना है। देखिए पैटर्न हम दबाए हुए हैं, ये हिलना नहीं चाहिए आपका पैटर्न। अगर ये पैटर्न हिलेगा तो आपकी सिलाई भी हिलेगी। आप बिल्कुल गुलाई में ले लेना है। अब देखिए ये हमारा उंगली रखी है पैटर्न पे, हिल नहीं रही है। इसको आपको दबाए रखना है और इस कुंडे को ऊपर खींच लेना है। ये हो गया कुंडा। और ये वाला हिस्सा तो हमारा पहले से ही ऐसे करके है, तो हम क्या करेंगे, हल्का सा बूट उठा लेना है अगर आप कहीं पर ज़्यादा गुलाई करने में दिक्कत हो। बस ये हमारी लग गई। अब हमको पैटर्न ये हटा देना है। तो ये देखिए ये फलाई की सिलाई हमारी कितनी फर्स्ट क्लास लगी है ये। ओके, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, अभी काम ख़त्म नहीं हुआ। अब ये वाला जो हिस्सा है हमको पूरा देखिए नीचे से, देखिए ये वाला जो हिस्सा है हमको इसको सीधा कर देना है बिल्कुल ऐसे करके, क्योंकि अब जो टाँकी लगेगी हमारी ऐसी वाली वो इसके ऊपर लगेगी, ये भी आना चाहिए। ऐसा नहीं है फिर इसको आपने हटा दिया, ये भी ऊपर आना चाहिए। तो ये हमने ऊपर कर दिया बिल्कुल। अब हमको ये ऊपर ले जाना है टाँकी लगाने के लिए। अब यहाँ पर देखिए कुंडा वगैरह भी आपका होता है, तो यहाँ पर जब टाँकी लगाएं तो हाथ से मशीन चलाएं, क्योंकि अक्सर आपकी सुई भी टूट सकती है। अब फिर आपको वापस ले आना है, टाँकी नहीं मारना है यहाँ पर। फिर आपको ऐसे करके इधर साइड में दो टाँके लेना है। उसके बाद आपको ये जो लंगोट है यहाँ पर लगाना है। देखिए इसको हमको चिरमा करना होता है इसको। ओके, ये हमने चिरमा कर दिया। और ये जो है इसको थोड़ा सा साफ कर लेते हैं।
ये चिरमा कर लिया। अब ये जो लंगोट है ये हमको ऐसे करके थोड़ी सी मोड़ लेना है, क्योंकि फुचरे वगैरह हो हैं इसमें, तो वो, और ये लंगोट नम करना है और इसको ऊपर वाले पल्ले को खूब खींच लेना है ऐसे करके, पैंट का जो पल्ला है ऐसे खींच लेना है। अब हम इस पर सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर आपको टाँकी लगा लेना है। अब देखिए दो सिलाइयाँ हमने अंदर से इसमें लगाई थी और एक सिलाई हमारी ऊपर से है, तो तीन सिलाइयाँ यहाँ पर हो गई, बहुत ज़्यादा मजबूत हो गया ये काम। तो हमारी लंगोट जो है कुछ इस तरीके से आ गए, सीधी सीधी बिल्कुल और फर्स्ट क्लास। तो अब इससे मजबूती बढ़ जाती है। तो अब हम जो है इसको सबसे पहले हुक का निशान लगाते हैं। अब हाई का तो अभी हमें ज़रूरत है नहीं, अभी हमें हुक के निशान की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम एक हुक हमारा लगेगा, ऐसे करके हम इसको करते हैं, यहाँ पर लगता है, तो ऐसे करके आपको नाप लेना है। एक ये वाला हिस्सा है, इसके सामने लगता है, तो ऐसा करके आपको नाप लेना है, कहाँ पर आ रहा ये है। ओके, एक हुक हमारा यहाँ पर लगेगा, एक हुक आपका यहाँ पर लगेगा। आधा इंच इधर साइड में बढ़ा के आप लगा सकते हैं। बिल्कुल जस्ट सीधा हुक ठोकना है, इसके बीचों बीच में रहेगा और बिल्कुल ही सीधा ऐसा करके। तो हम कोशिश करेंगे सीधा, अगर थोड़ा बहुत हो भी जाएगा तो कोई मतलब वो नहीं है, पर ज़्यादा तिरछा नहीं होना चाहिए। ये हमारा काम हुआ। इसमें हम पत्ती लगाएंगे, इसको अब हम मोड़ देंगे, इन पत्तियों को अंदर के लिए मोड़ेंगे। मोड़ते कैसे हैं, ये देखिए मुड़ गई। थोड़ी थोड़ी हमको मोड़ने के बाद कैंची से ठोंक देनी है। ओके, मतलब इसके ऊपर नहीं, आपको पैंट के ऊपर नहीं, इधर साइड में ठोकना है, वो मैंने ठोंक दी हल्के से। दूसरा वाला भी आपको ऐसे ही ठोकना है, तो वो मैं आपको दिखाऊंगा नहीं, बस ऐसे ही ठोंक दूंगा। अब हमको क्या करना है, ऐसे करके रख के और इसको सबसे पहले ऊपर वाला हमको सिलाई लगानी है, बाद में नीचे की लगाएंगे और बिल्कुल बराबर रखना है, क्योंकि हमने प्रेस से तो पहले ही अपनी ये तोड़ ली थी, क्योंकि अगर आप कम ज़्यादा कर देंगे तो इधर साइड में कम ज़्यादा हो जाएगा, तो वो नहीं होना चाहिए। ये टाँकी लगाई, ये हमारा काम हो गया, इसको निकाल दिया। अब हम क्या करेंगे, इसके बाद हम नीचे की साइड लगाएंगे कि ये यहाँ पर आया है तो इसको अस्तर को हमको ऊपर कर देना है, फलाई का हिस्सा है ये नीचे कर रखना है, तो ऐसा करके हम इसको कर देंगे।
यहाँ पर थोड़ा सा मोटा हो जाता है तो आपको ध्यान से लगाना है सिलाई। यहाँ पर टाँकी लगाई, बस हो गया हमारा काम। ये देखिए, चैन को बंद करना है, चैन का कुंडा नीचे करना है, दबाना है। और ऐसे रखना है फ्रेश, और बिल्कुल इसको ऐसे करके ये फ्रेश हो गया बिल्कुल सामने की फ्लाई। यहाँ पर ये देखिए ये लिखा हुआ है, इसे थोड़ा सा नीचे, यानी कि इधर से थोड़ा सा बीचों बीच में थोड़ा सा इधर हटा के यहाँ पर निशान लगाना है। बिल्कुल इधर साइड में नहीं लगाना है, बहुत ज़्यादा इधर भी नहीं लगाना है, यहाँ पर लगाना है जी के टी जहाँ पर लिखा हुआ है। और उसके बाद ये हो गया पहला वाला, हमारे इस पर उंगली रख लेना है। दूसरा वाला हमने को ऐसे करके इस पर भी लगा लेना है। पहली वाली तो हाई हमारी इसके अंदर जाएगी, तो हम बीचों बीच में इसको ठोंक देते हैं। ये जो है ये इसके अंदर जाएगा, इसको हटा देना है इस वाले को, हिस्से को, और इसको आपको ऐसे करके पकड़ना है, इसको अंदर, ये अंदर चला जाएगा इसके, ये देखिए। और ये वाला है ये इसके अंदर चला जाएगा। अब हम लगाते हैं सिलाई। ये जो सिलाई लगी है इसी के हिसाब से आपको पैर वाली लगा लेना है सिलाई। ठीक है, सेल्फ देखिए कितना बिल्कुल गोल में आया है। अब इसमें प्रेस लगेगी तो और ज़्यादा चपक चपक जाएगा, क्योंकि हमने बेल्ट जो थी ऊपर के लिए थोड़ी सी मोड़ दी थी चिपकाते समय, तो इसीलिए पूरी सीरीज देखना, तभी आपको पूरी तरीके से अच्छे से बनाना आ जाएगी पैंट। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं, कच्चा है बाद में आपको खोल देना है। और दोस्तों अब अगले वीडियो में हम क्या करेंगे, इसकी ये सीट जो है पीछे की ये फ्लैट करेंगे खूब, क्योंकि ये भी आपको सीखना ज़रूरी है। और जब तक ये नहीं सीखेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये सीट जो है ये इसको खूब फ्लैट करना है। और उसके बाद फिर अभी काम ख़त्म नहीं हुआ है, ये फ्लैट करना है, ये इधर साइड में हमें फ्लैट करना है, अंदर साइड से प्रेस लगाना है यहाँ पर। और उसके बाद फिर हम फिनिशिंग इसकी कहाँ कहाँ होती है वो भी क्योंकि बताना है, पूरी सीरीज़ मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों पिछले वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।